नमस्ते माले आजो सेकेंड ट्यू टिरियल लिया रहा आएकुछू इरिगेशन इंजिनेरिंग को रद तपायन ले एड़ा कुस्त लाग से कॉमेंट करना चाहिए ना मिरस नुला से तपर को एक लाइक मेरे लागी इंपोर्टेंड वन चाहिएक लाइक स्काइब स्काइब लो लेक स्टाट क्शिंस इस्टाट गरो तप फल्विव इडू दियू दोप्तेंड दिरिं दिजिट आफ रिविट रिव रिवर माक्सिमुम दिशाज काथी 6000 क्युमेक्सा आस फ्रॉट लेबल 100 फो मिटर बेड लेबल फ्रीवर 100 अब्रेश दियमेटर फ्रीवर बेल्ट मेट्रियल 0.1 mm design and sketch of guide bank of include the launching apron of the apron for river training manager युजाए कोईशन भाव अब युजाए स्टेप पाची मही लेजाए सोलुशन गरे राहा हुए युजाए इम्पोर्टेट्ट कोईशन भाव फिरी इरिगेशन को लागी स्टेप बान मा की अने डिसाज 6000 क्यों मेक्स अ आए फ्लोर लेबल 104 अ रिवर बेड लेबल 100 डामेटर युजा जाए गिवन डाटाब फस्समा जाई गाणना साही युजा रिमेल जासर गरेशन तब युजाए रिमेल जासर गरेशन तब युजाए तेस पच वाटरोय न स्टेप पाहिले लेख स्टेप परिमेटर 4.75 रुट अंडर क्यू दा क्यों १ियु है क्यों अने को 6000 गर्दा को यहाया है किता हम पाइब टास्ट स्ट आपर मिन रिंध प्रिंड लाइ प्रिंड रिंड गर जो this वसकी तेयो क्याल्याइटगार गरता है स्पेसिम किता इन दा बंड रेदी योगर ने थेस पची गारा 441.591 नेल इकोल तो 442 मिटर आयो थेस पची गारा लेंथ बेंग अन आपस्यम बीज साइज 1.25 इन तो स्पेसिम बिता इन दा बंड वा नेको गातिशा 442 योगर दा 552.5 मिटर बाओ लेंथ अब दा बेंग अन डाउन स्टिम आफ दा बिरिज 0.25 इन्टू स्पेसिंग बिताइन दा बंड 442 चा त्यों गार दा 110.5 मिटर आयो योगर सागे पाची यहड़ा फीगर एसा यहरी मनावना साही मुल जासने महादे कोई डाड़ा हो यो फेरी तीस पची गवरा आर वन क्यालकुलेट करदा 0.45 इन्टू एल एल भानेको 442 चा त्यों गादा 198.9 मिटर आयो रा आट्टू गादा आर वन बाइटू इन्टू आर वनेको माधि नैन 198.9 बाइटू गादा 99.45 योजें फीगर के गो ता प्लान आफ गाइड बेंग को प्लान आफ गाइड बेंग चैंए स्केज गाणास 35.45 क्रोस सेक्षिन आफ गाइड बेंग निगालास लेट विर्थ विर्थ कासर लेट गाणास इस आम्रो वाइड फो मीटर जा अले यो पसाइड फीगर मान देखनांच जुन वाई गांदा ये डिफ्ष गांदा अले काथी बड़ी गारन पड़ तेसको केले महीले 5 मीटर गरे साइड शोल अब टू एट वाण कांसिडर दा फ्रीबोर 2 मीटर गरे याशो एंद फीगर ये फीगर मास असरी गरे शुन तेसे गरनाश तेस पाची क्रोस सेक्षेन ऑफ ये ऑफ इस्टेट डिच अप वील मांड भाव येवज वील मांड को चाहें गरदा ये ती मीटर आयो महाथी क्यालकुलेट मनें गरे साइड पसाइड बेन छा एन उस राम्स न प्रण डिजाइन रने शुरू मां थिकनेस अफ इस्टोन पीचिंग मने को 0.06 इंटो क्यूग पावर 1 बाई 3 एती गरदा भाची इस्टोन थिकनेस अफ इस्टोन पीचिंग एती आयो 1.09 मिटर थिकनेस अफ एप्रोन एप्रोन 1.9 इंटो टी मांथी क्यालकुलेट गरे 1.09 गरदा 0.2.071 टेंथ अफ लांचिंग एप्रोन डी बराबर क्यों होता है एस माइनस आर माइनस वाई लेस्टी शील्ट फ्याक्टर माने को कच चाओ 1.76 रूट अंडर दी अम्म डी बने को 0.1 अधिकी बनने चाओ त्यों गरदा 0.056 मिटा आयो त्यस्पाची आर क्यालकुलेट गवाण पड़ो 0.7 इंटु क्यूम बाई एफ 1 बाई 3 गवादा आर 10.386 आयो त्येटी गर्जागे बाची योचाए मिले अक्सल मां गरे रहे लेगों योटा आम्रों क्येश हता शूरूमा पहला आम्रों कॉर्व और नोज मादा 2.25 मिन ब्यालों फे एक्स को उन पड़ो ट्रांजिशन बाव मने 1.5 रेस्टेट पोर्शन बाव मने 1.25 म आमिले एक्स यो 2.5 आर बाने को माती 10.386 आनि वाई ही बाने को आनि फोबा त्येस अगरी योई येता क्याल्कुलेट रहाता सबाई को ये आयो आए पच्छी अब आम्रों कॉर्श सेक्शन आओ बीवी अभी स्टेट रिज आप बेल बार्ट् चाहिए यो वह रए यो माती क्याल्कुलेट गरिशागा चाहाँ वाई जे कसर निकाल्याँ मने हेज आफल माइनस बेड लेवल रिवर गादा 104-100 को आको 3.2 एजम गरे रहाँ आशो बीवर चाहिए जीराटी ब jus Er accelerate 119 माट्स आब चाहिए बीवर चाहिए fps दो लनाम्रों का था निक भी आपटक ब्लक।